हमिर्ण इंडिया मेरे मिस प्रसाइबर डिया यालु प्रसाइबर निपाल आदरणिया संपूर्ण रास्ट्रवक्त नेपाली अरुमा, मैं यो निवेदन गरना चाहांचू कि यहां आर ली यो भीडियो ला, जती सब्सक्तू सियर गरनो ला, कि नकी सिमा विबाद को बारे मां तपाई ले रहा, मैं ये गौफ गरे रहा, हम्रा दुख शुका बांडे अगर मैं नेपाली में बोलूँ तो सायद आप लोग नहीं समझ पाएंगे, इंग्लिस आप्शन हो सकता था लेकिन इंडिया में भी नेपाल की तरह इलिटरेड पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, इसलिए सायद इंग्लिस समझने में भी दिक्कत होगी, इसलिए मैं भाषा का प्रयोग कर रहा हूँ, मैं सेक्सपियर की एक शायरी याद करता हूँ कि मैं इसलिए तुम्हारी भाषा शीख रहा हूँ, ताकि तुम्हारी ताना शाही का जवाफ दे सकूँ, आज नेपाल और इंडिया के इस बिवाद के बारे में हर इंडियन को भी समझना ज चाहता हूँ, मैं बहुत पहले एक आरोप का जवाफ देना चाहता हूँ, एक इलजाम जो अक्सर आपकी मीडिया नेपाल और नेपालियों पर लगाती है, कि नेपाल में एंटी इंडियन सेंटिमेंट बहुत ज्यादा है, सो फिसल गलप, नेपाली कभी भी एंटी इंडि में मेजर शेर जंग था पासे लेकर भीमबाद उर्देवान तक, अगर इतियास के पंडे खोल कर देखेंगे, तो हम हर जंग में आपके लिए लड़े हैं, और जिसने आपके सरहदों की हिफाज़त की है, मरमर कर आपने उसी की सरहद पर कभजा कर दिया, हम कभी भी एंट पर फिर्टीन नेपाल हरकत कर दिये, आप लोगोंने दसेरे के रुज नेपाल में नाका बंदी कर दी, हर रुज मर रा के सब्चिशों की किलत हो गई, दभाईों तक की किलत हो गई, और हमारे कितने ही मरीजों ने असपाताल में छिट पटाते हुए दम तोड़ दिया, आ हम सब एक होकर बिरोध कर रहे हैं इंडियन इस कोरोनाइजेशन मेंटालिटी का तरह आप लोगों का इतना ही रुजान है आपके नेता कहते हैं कि मदेशी लोग हमारे भाई है हमारा रोटी बेटी का रिष्टा है ये सब है तो गोर्खालेंड का अंदुलन जब आप लोगो मामला है ऐसा समझ कर आपके देश में जब गोर्कालेंड का अंदोलन हो रहा था अभी भी जब यह एनर्सी चल रहा है आपके मुल्क में तो कितने नेपालियों के सिटिजन सिप रिजेक्ट होंगे लेकिन हमने इस बारे में कुछ बोला नहीं बोला क्यों नहीं बोला क्योंकि वो आपका अंदुरूनी मामला है लेकिन आपने हमारे अंदुरूनी मामले पर दखल अंदाजी की कोई भी नेता नेपाल का कोई भी लिडर आप लोगों के खिल बंदी हटाना पड़ा, इंडियन गवर्मेंट हमेशा ये कहती है, कि वो प्रोटेस्टर्स ने ब्लॉकेट किया था, वो आंदोलनकारियों ने किया था, बकवास, जहां कोई प्रोटेस्ट नहीं था, कोई आंदोलन नहीं था, आप लोगों ने उस नाके को भी ब्लॉक कर दि जिसके एवज में हमें दसेरे के रोज पर, दसेरे के रोज हमें इतनी तकलिफ सहना पड़ा, तो उस बात से हमारे लोगों के मन में एक खटास बैठ गई, दूसरी बात, आप लोग कहते हैं, आपकी मिडिया कहती है, खासका थेरा बस चलता तो नेपाल में बेंट कर देता में इनकम भक्तों को, यह कहते हैं कि नेपाल टेरिस्ट का अड़ा बन रहा है, आई एसाई की समरक्षन में यहां मदर से चल रहे हैं, तो कहां से आए वो टेरिस्ट, जो जबीपुतिन अंसारी, 26-11 के मुंबई हमले में हैंडलर था, पाकिस्तान में बैठ कर जो कमांड द नेपाल से, इतनी यह तकलिफ है, आपकी सिक्यूरिटी को इतनी दिक्कर है, तो बंद कर दो ना बोर्डर, लगा दो ना बोर्डर पे तार, किसने रोका है आप लोगों को, लेकिन नहीं, आपके प्रदान मंतरी कहते हैं, नरिंदर मोदी जी कहते हैं कि बोर्डर हमेसा लेकिन आप ऐसे इलजाम तो मत लगाईए नेपाल में, जितने भी टेरिरिस्ट नेपाल में आये हैं या आये होंगे, वो कहां से आये, आसमन से उड़के थोड़ी आये, वो आप लोगों के वहां से आये, इस पार आये, तो इसमें हमारा क्या दोस्त, अब मैं बोर्डर की कबजा कर रखा है, आज से नहीं, 60-65 साल पहले से कबजा कर रखा है, और आपकी मीडिया ने, आपके गवर्मेंट ने आपको धोके में रखा है, वो सिर्फ आपको आजाद भारत का नक्षा दिखा रहे हैं, वो वो नक्षा नहीं दिखा रहे हैं, जो एंगलो गोर्खा व गवर्मेंट दिखा रहा है तो वो जमीन आपकी हैं मुर्म हमारी है हमारी थी हमारी है और हमारी रहेगी और यह काला पॉनिका इशेई यह 51 जगों का इशेई और स्याचीं चाहें जहांपर घास भी नहीं ऊबता वहां पर Would a дост्रीन हजार सैनिक रहे हैं आप लोग लड़े हैं वहाँ पर 4000 फिट उपर जाके जहां पर घास भी नहीं उपता तो आपका स्याचिन जैसा है हमारे लिए हमारी धर्ती वैसी है ना आपका स्याचिन जैसा है हमारे लिए सुस्ता वैसा है आपका लिपुलेट जैसा है हमारे लद्दाक वैसा है आपका देश्प्रेम और हमारा देश्प्रेम KIYA? हमारी देश्प्रेम की हमारे धेश्बक्ती की कोई बिशाद महीं कोई आउकात नहीं सिर्फ इसल्बिये कि हम पाकिस्तान की तरह आप और कोडों की बरिशा करते थे वो आप लोगों पर आपके बहु बेटियां भी शुरक्षित नहीं होती थी मैंने पढ़ा है वो इतियास जब बाल गंगादर तिला के और मातमा गांदी आप ब्रिटिसेस के खिलाब मुर्चा करते थे नारे लगाते थे इतना कोलोनाईजेशन सहन है के बावजूद भी आप लोगों को ये ऐसास क्यों नहीं होता कि जब कोई ताकतवर कमजोर पर जोन करता है तो यहां दर्द होता है यहां से ज्वाला उठती है लेकिन ज्वाला उठने के बावजूद भी हम कुछ नहीं करेंगे ऐसा अगर आप लोग सोचते हैं तो आप लोग बहुत गलत सोचते हैं गोर्खा है हम गोर्खा लड़ना हमारी खून में है बुझदिल नहीं है हम और काला पानी तो हम लेकर रहेंगे आपको वहां से रटना ही होगा क्योंकि इंटरनेशनल विरादरी में आपका और हमारा मुल्क एक है चाहे आपका मुल्क बड़ा हो चाहे हमारा मुल्क छोटा हो लेकिन इंटरनेशनल विरादरी में हमारा लेवल एक है इसलिए आप लोगों को काला पानी से हटना ही होगा और नेपाल के बारे में जो ये प्रोपोगांडा फैला रखा है इंडिया की मीडिया ने इसकी मैं नेपाल की पब्लिक की तरफ से इसकी मैं घोर भत्सना करता हूँ निंदा करता हूँ एक बार नरेंद्र मोदी ने कहा कि मैं इस देश का चौकिदार हूँ तो आपके एक नेता ने ये बोल दिया कि चौकिदार तो हम नेपाल से भी मंगा सकते हैं सिर्फ चौकिदार की तरह देखते हैं अब हमें कितना बड़ा रिष्टा है हमारा कितना पुराना कितना इस्टोरिकल रिलेशन है हमारा आपके लोग भी तो हमारे यहां आ के लोहा शिशी उठाते हैं कवाड उठाते हैं लेकिन हम तो कभी ऐसे अलफाज इस्तमाल नहीं क यह पूरा प्रोपोगांडा फैला रखा है और आप लोगों को धोगा दे रखा है, 126 पिलर हमारे गायव हुए हैं, शिर्फ यह काला पानी का इश्यू नहीं है, 126 पिलर हमारे गायव हुए हैं, उनको कोई जमीन नहीं खाया है, कोई आस्मान नहीं निगला है, आपके SSB के जबान रातों रात घुषकर वो पिलर उखाण दे पे, और जो रात को जो जो नेपाल था जो जमीन, वो सुबह इंडिया बन जाता है अचानब, ऐसे चमतकार हो जाते हैं, और हमारे बॉर्डर आपके लोग, आपकी गवर्मेंट उस पर कबजा कर लेती हैं, अंत मैं मैं स इतना कहना चाहूंगा कि सारे नेपाली लोग ये चाहते हैं, इंक्लूड मी, हम सब नेपाली ये चाहते हैं कि नेपाल और इंडिया का जो रिलेशन्शिप है, जो बाइलेटरल रिलेशन्शिप है, ये मजबूती से रहे, इसमें ऐसी दरार ना आए, लेकिन अगर ऐसी ही हरकत होती रहेगी तो सहने की एक सीमा होती है एक limitation होता है और जब वो limitation टूटेगा तो इस दोस्ती में दरारा सकती है अभी यह दोस्ती मजबूती से चल रही है आपके film यह चलती है हमारे यहां हमने कभी उसका buy cut नहीं किया है आपके serial चलते हैं हमारे यहां आपके लोग आकर यहां बिजनेस करते हैं हमारे लोग जाकर होना काम करते हैं तो इस दोस्ती को पबलिक लेवल पर बरकरार रखना है और अगर बरकरार रखना है तो इंडियन गवर्मेंट को अपनी हरकतों से बाज आना होगा उसे ये समझना होगा कि हर देश को, हर देश के हर नागरिक को अपनी संप्रभुता उतनी ही प्यारी होती है जितनी आप अपनी बहु बेटी को बहु बेटी, अपनी मा को मा और दूसरों के ओरतों को इज़त ना देना इसी तरह है जो आप अपनी जमीन को इतना मुहबत देते हैं और दूसरों की संप्रभुता का सम्मान नहीं करते मैं प्रातना करता हूँ कि आज के बाद ये सब चीजें दीरे दीरे ठीक हो जाएंगी एसी नौबत नहीं आएगी कि ये मामला इंटरनेशनल कोर्ट में जाना पड़े मैं सारे नेपालियों की तरफ से यही काम ना करता हूँ जै नेपाल, जै पस्वतिनाथ सुक्रिया